नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rahul Kumaar और स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel में और स्वागत है आप लोगों का YouTube and school life में भी। एक्चुअली ये उल्टा है, स्वागत है आप लोगों का YouTube and school life में भी। और आज YouTube and school life का मेरा पांचवा एपिसोड है इस सीरीज़ का, जिसमें मैं आपको बलाचौर और काठगढ़ घुमाने लेकर जा रहा हूँ। वैसे ये एक ही जगह है हमारे रिश्तेदारों की, जहां मैं कुछ चौदह साल बाद जा रहा हूं 2008 के बाद। एक्चुअली मैंने YouTube and school life में इसे इसलिए ही शामिल किया है क्योंकि मैं 2008 के बाद वहां जा रहा हूं। जब मैं 2008 में था तब मैं स्कूल में पढ़ता था और जैसे जैसे मेरी ज़िंदगी में 2008 वाली, मतलब मेरे स्कूल टाइम वाली बातें दोबारा मेरी ज़िंदगी में कुछ होती रहेंगी, वो मैं आपको बताता रहूँगा। एक्चुअली वैसे तो एक बात और भी है जो नोटिस करने वाली है कि जिस रूम में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, 2008 में भी मैं इसी कमरे में सोया करता था और रहता था, और आज भी, भी मैं वहीं पर रहता हूँ। मेरे घर वाले भी वैसे सेकंड रूम में रहते हैं, एक और कमरा है हमारा जहाँ पर मेरे घर वाले रहते हैं। बाकी मैं इस कमरे में ही रहता हूँ, यहीं पर सोता हूँ 2008 से लेकर अब तक। Thank you.
तो दोस्तों, ये वही जगह है जिस पर, जिस जगह पर मैं 2008 में आया था और 2022 में भी आया हूँ। एक्चुअली दरअसल बात ये थी कि तब मैं टेंथ क्लास के अपने एग्ज़ाम देकर यहाँ पर रहने आया था 10-15 दिन। बट अभी मैं कुछ देर के लिए ही यहाँ पर आया हूँ, तो मैंने सोचा यहाँ पर एक वीडियो बनाई जाए। इन रास्तों पर पहले मैं 14-15 दिन रोज़ गुजरता था, गुज़रता था यहाँ से। और एक्चुअली मैं तब एग्ज़ाम में फ़ेल भी हो गया था, टेंथ के एग्ज़ाम में। वो 2008 की बात है। और ये मुझे गांव ज़्यादा याद आ रहा था जो मेरी 2008 से जुड़ी, मई 2008 से जुड़ी बहुत ही स्पेशल मेमोरी है। और ये गांव मुझे पसंद भी बहुत है क्योंकि ये बहुत नेचर से जुड़ा, जुड़ा हुआ है सारे रास्ते। और इस रास्ते में की बात मैं एक और करना चाहूँगा कि इस रास्ते में जो एक मंदिर आता है वो भी मैं 2008 से देख रहा हूँ। हालांकि मैं मंदिर के अंदर कभी नहीं गया, लेकिन जो मंदिर रास्ते में आपको अभी दिखाई देगा वीडियो में, इस वीडियो में, वो मैं 2008 से देख रहा हूँ। यहाँ पर मतलब कि करीब चौदह साल से देख रहा हूँ शिव मंदिर को, क्योंकि मैं शायद वो शिव मंदिर है। हाँ वो किसी भगवान, हिंदू देवी देवते का ही मंदिर है। मैं भगवान शिव का भक्त हूँ, तब से मैं भगवान शिव और माता पार्वती को मानता हूँ। पहले मैं देवी मंदिर जाया करता था मंगलवार को, और फिर मैंने इस मंदिर में कीर्तन करना शुरू कर दिया। यहाँ से मैं 2008 में भी मंदिर भगवान में विश्वास रखता था और मंदिर जाया करता था। तब भी मुझे मंदिर जाना बहुत पसंद था। और अब तो मैं मंदिर तो कम जाता हूँ, वैसे अब तो मैं घर में ही शिव पुराण पढ़ लेता हूँ। जो अभी मैं आपको मंदिर इस वीडियो में जो मंदिर आपको दिखाई देने वाला है, मैं उसी मंदिर की बात कर रहा हूँ। तो बाकी बलाचौर और काठगढ़ की आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में इसके बारे में ज़रूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। ये वीडियो एक्चुअली मैं अपना वॉइस ओवर यहाँ पर नहीं ख़त्म करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे छः मिनट अट्ठाईस तक अट्ठाईस सेकंड तक अपनी बात पूरी करनी है। तो मैं यहाँ पर 2008 में आया था, तब मैंने एक लड़की को प्रपोज़ किया था जिसका नाम था मनप्रीत, शॉर्टकट में उसे मनु कहते थे। तो मैंने उसे 25 अप्रैल 2008 को प्रपोज़ किया था। वो मेरी लाइफ का फर्स्ट प्रपोज़ था। एक्चुअली लड़की ने मुझे हाँ तो नहीं बोला, हाँ बस उसने मुझे एक शटअप में जवाब दे दिया, ना हाँ या ना कुछ भी नहीं। पता नहीं मेरी लाइफ ऐसी ही है, किसी कोई भी लड़की हाँ या ना में जवाब ही नहीं देती। उसके बाद मैंने 2011 में भी प्रपोज़ किया था, जो एक लड़की थी उसको तीन बार प्रपोज़ किया, उसने भी कोई जवाब नहीं दिया, पता नहीं क्यों। मुझको लेकर लड़कियां थोड़ी कंफ्यूज्ड होते जाती हैं। और जिस लड़की ने मुझे 2015 में प्रपोज़ किया था, वो तो एक्चुअली वो तो मुझे उन्होंने खुद प्रपोज़ किया और मैंने वहाँ ना कर दी। पता नहीं क्यों, किस्मत ही मेरी ऐसी है, अब क्या करूँ। चलो खैर, ये तो मेरी लव लाइफ की बात रही। बाकी मैं आपको बलाचौर की वीडियो दिखा रहा हूँ, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। ये गांव में मेरी 2008 की मेमोरीज से जुड़ा हुआ है और इसलिए मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, ताकि आज से कई साल बाद भी आप इसे देखें तो आपको ये बढ़िया लगे। आप यहाँ पर घूमने जाएं, ये बहुत बढ़िया जगह है बलाचौर काठगढ़। यहाँ हमारे रिश्तेदार भी रहते हैं। एक्चुअली मैं उनके घर ही आया था तो मैंने ये वीडियो बना ली।
वो मेरी बुआ का घर है जहाँ पर मैं गया था इस गांव में, जिसे बलाचौर काठगढ़ कहते हैं। तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए। Thank you.